Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे bachi Hui roti se nashta. अक्सर हमारे घर में रोटियां बची जाती है तो हम सोचते रहते हैं कि रोटियों का क्या करें, तो इससे बहुत ही आसान और चटपट बनने वाला नाश्ता बनाएंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे दो bachi Hui roti ली है, रोटी की हमें ज़रूरत पड़ेगी। तो इसका हम इसी तरह से रोटी का रोल बना लेंगे और हम यहाँ से कट कर लेंगे। इसे छोटी छोटी साइज में नूडल्स की तरह हम इसे कट ले कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे दोनों रोटियों को इस तरह से कट कर लिया है लच्छे की तरह। तो अब रोटियों में हम मसाला करेंगे। तो उसमें मैं आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालूँगी, स्वाद के अनुसार सॉल्ट डालूँगी और एक चौथाई चम्मच जितना मैं यहाँ पे गरम मसाला डालूँगी और दो चम्मच मैं यहाँ पे चावल का आटा ले ले रही रही हूँ, राइस फ्लोर। तो इससे हम अच्छी तरह से रोटियों में मिक्स कर देंगे कि वो हमारा रोटी का लच्छा है इसके साथ चिपक जाए। उसके बाद हम यहाँ पे थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के हमें इसे मिक्स कर देंगे, जिससे कि चावल का आटा है वो रोटी के लच्छे के साथ अच्छे से चिपक जाए। तब तक बहुत पानी हमें नहीं डालना है, जितनी ज़रूरत पड़ेगी इतना ही हम इसमें पानी डालते जाएंगे और मिक्स कर लेंगे। तो इस तरह से हमें रखेंगे। तो अब हम ज़्यादा नहीं डालेंगे, हमारे रोटी का जो स्नैक्स बना है वो भी इसके लिए रेडी है। तो साइड में रख देते हैं। यहाँ पे मैंने एक मिक्सिंग बाउल लिया है, उसमें मैंने एक कप कद्दूकस किया हुआ बॉयल आलू लिया है, जो मैंने पहले से ही बॉयल करके रखा था। तो इस तरह से इसके अंदर हम मसाला करेंगे। तो यहाँ मैंने ग्रीन चिली काट कर ली है, आधा चम्मच मैंने कुटी हुई लाल मिर्च ली है और आधा चम्मच जितना मैं यहाँ पे आलू पकौड़ा के मसाला ले रही हूँ, वड़ा पाव के मसाला। और स्वाद के अनुसार हम सॉल्ट डाल देंगे और सारे मसाले को हम आलू के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे। अगर आप चाहें तो इसे आपकी पसंद अनुसार आप इसमें मसाला कर सकते हैं। ये मसाला है और बच्चे को खाने के लिए अच्छा लगता है, तो मैंने इसे इस तरह से बनाया है। अगर आप चाहें तो इसमें और भी मसाला, आमचूर पाउडर वगैरह सब डाल सकते हैं। तो आलू को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। आपको मेरी recipe पसंद हो और अभी तक मेरी चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो हमारा आलू का स्टफिंग है वो बन तैयार हो गया है। तो अब हम हाथ में थोड़ा सा ऑयल ग्रीस कर लेंगे और हमें जितनी साइज का आपको नाश्ता बनाना है उस शेप में आप बना सकते हैं। मैं यहाँ पे बॉल रख रेगुलर जो हम नाश्ता बनाते हैं उसी तरह से बॉल बना लूँगी। तो जितना बॉल बन सके इतना मैं उसका बॉल बना लूँगी। अगर आपको जो शेप पसंद है उस शेप में आप बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे बॉल्स बनाकर रेडी कर लिया है, साइड में रख देंगे और हम स्लरी बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने एक बाउल लिया है और बाउल में मैंने दो चम्मच मैदा डाला है, उसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के हम इसकी स्लरी बना लेंगे। तो इस तरह से हम अच्छे से घोल बनाकर तैयार कर लेंगे ताकि हमारा नाश्ता है वो क्रिस्पी बन के तैयार होगा। तो इस तरह से मैंने स्लरी भी एक ही डायरेक्शन में घुमाते घुमाते बना लिया है।
तो हमारी स्लरी बन के तैयार हो गई है। अब हमने जो आलू के बॉल्स बना कर रखा था, वही हम स्लरी में पहले डिप करेंगे और उसे हम रोटी की जो बना कर रखे था लच्छा, उसमें हम इस तरह से गोल गोल घुमा के उसके चिपका लेंगे और हाथ में इस तरह से घुमाएँगे। फिर वापस थोड़ी देर घुमाने के बाद वापस डिप करेंगे और फिर रोटी में वापस ये इसी तरह से हमें दो बार करना है सारे बॉल्स को, जिससे कि ऊपर का लेयर है वो अच्छे से बन जाए और हमारा नाश्ता है वो ऊपर से एकदम क्रिस्पी बनेगा। अगर वो ठंडा भी हो जाएगा तो भी क्रिस्पी ही रहेगा। तो इस तरह से हम सारे बॉल्स को बना लेंगे। तो यहाँ पे मैंने इसी तरह से सारे बॉल्स रेडी करके रख दिए हैं। तो हमारे बॉल्स बन के तैयार हो चुके हैं, साइड में रख देंगे अब। यहाँ पे गैस पे मैंने एक पैन रखा है और पैन में मैंने पहले से ही तेल गरम करने के लिए रख दिया है। अब हम उसे चेक कर लेंगे। तो यहाँ से थोड़ा सा रोटी का टुकड़ा लेके डाल देंगे। तो हमारा तेल है वो गर्म हो चुका है। तो इसमें हम अब जितने बॉल्स आए उतने बॉल्स डाल देंगे और उसे बीच बीच में चलाते चलाते गोल्डन ब्राउन तक कलर आए तब तक हम इसे फ्राई कर लेंगे। तो इसी तरह से हम बीच बीच में चलाते ही रहेंगे, जिससे कि हमारा रोटी का नाश्ता है वो सभी तरह से अच्छे से फ्राई हो जाए। ये नाश्ता बनने में बिल्कुल समय नहीं लगता और खाने में बहुत ही टेस्टी बनता है। आपको पता भी नहीं चलेगा कि ये रोटी का बना हुआ है, इतना अच्छा बन के तैयार होता है। तो हमारे बॉल्स है उसका कलर भी चेंज हो गए है। पाँच से छः मिनट लगता है तब हमारे बॉल्स को फ्राई होने में। तो हमारा बॉल्स है वो फ्राई हो चुका है, तो अब हम इसे निकाल देंगे। तो हमने दो बैच थी तो दोनों बैचों को इस तरह से फ्राई कर लिया है और ये रोटी से बना हुआ है, लेकिन आपको पता भी नहीं चलेगा कि रोटी से बना हुआ इतना अच्छा बन के तैयार होगा और खाने में तो बहुत ही टेस्टी बनता है। अगर आपके घर में कभी भी रोटियां बच जाए तो आप सोचते हैं कि क्या बनाऊं क्या बनाऊं, तो इसी तरह से अगर आप नाश्ता बनाएंगे तो आपके घर वालों को भी पता नहीं चलेगा कि ये bachi Hui roti का नाश्ता है। बच्चे भी बहुत ही मज़े से खाते हैं। अब हम इसे सर्व कर देंगे। आप देखते हैं कि देखते ही मुंह में पानी आ जाए, इतना अच्छा हमारा रोटी का नाश्ता बन के तैयार हुआ है। जब भी घर में रोटियां अक्सर बचती ही है, जब भी बचे तो इस तरह से नाश्ता रोटी से बनाइए, अब घर वाले सब खुश हो खुश हो जाएंगे। और अब तो बारिश के मौसम है तो खाने में बहुत ही अच्छा लगता है, तो ज़रूर बनाएंगे। और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको मेरी recipe कैसी लगी और आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए। फिर मिलेंगे ऐसी नई वीडियो के साथ। Bye bye, take care.
सजाते पेड़स।
Appropriate.